जवान की एक ऐसी मस्त मस्का मार के बात लेकर आया हूँ जिसे सुनकर आप लोग भी खुशी से उच्छल पड़ेंगे जी हाँ इस वीडियो में मैं राहूल बोज आपको बताऊंगा कि शारुक सहाब की जवान में कैसे किंग की एक रिक्वेस्ट पर फिल्म का पूरा प्लॉट चेंज हो गया फिल्म में एक खतरना केरेक्टर आ गया आई ये इस वीडियो में बताता हूँ स्वागत है चैनल टेली घसानों में मैं हूँ आपका यारोगा यार होस्ट राहूल बोज चैनल को फड़ा फट सब्सक्राइब करें आप लोगों ने अगर मुझे इंस्टेग्राम पर अभी तक फॉलो नहीं किया है लिंक डिस्क्रिप्शन में है इस र-a-h-u-l-b-h-o-j तो दोस्तों हम सब को पता है कि जवान जोकी 2023 के जून में आने वाली है अभी से ही excitement है शारुक साहब ने डंकी का लंडन स्केडियूल और साती साथ दोस्तों हमें पता है कि बुड़ापेस्ट वाला स्केडियूल कम्प्लीट कर लिया है and now it's time for जवान जी हां मुंबई में जवान की shooting होगी और south में भी होगी दोस्तों कुछ portion बच्चे हुए है आपको बता दू और साती साथ पंजाब में वो डंकी को शूट कर निकले जाएंगे कैर यह सब के बीच में जवान की बात पताता हूं कि कैसे यह होती है king की power एक request पर film की पूरी कहानी बदल डाली characters बदल डाले दरसल क्या हुआ कि एटली जी ने जो फिल्म के डिरेक्टर है उन्होंने पीपिंग मून की रिपोर्ट है दोस्तों मैं आपको बता दो तो उन्होंने ये बात बोली कि जो है विजे सेतुपती का आना यहां पर राना दुगूबती के ना कहने पर था राना दुगूबती जैसे कि हम सबको पता है कि वो फिल्म में पहले main negative lead होने वाले थे बट उनकी तबियत थोड़ी सी नासाज है वो थोड़ी सी बिमारी में चल रहे हैं जिसके चलते उनकी health साथ नहीं दे पा रही है और उन्हों वो फिल्म से आउट हो गए अब यहां प सबके सामने तारीफे करी हैं तो यहां पर विजे सितुपती जी का नाम सामने आता है और यहां पर दोस्तों बात यहीं पर नहीं ठहरती विजे सितुपती के पास बहुत सारा काम था जवान के आने से पहले लेकिन आपको बता दो दोस्तों तो उस रिपोट मिलका गया है क शारुक साहब के एक request पर पूरी film की cast change होगी यानि कि जवान में जो main lead villain है वो विजय सितुपती हो गए बैवा और उन्होंने अपनी सारी dates को cancel करके जो dates शारुक साहब को देनी थी वो दे दी बैवा यार क्या बात है आपको क्या है कहना ज़रूर बता है यह होता है King पठान क चल्वा बाकी साहरे हालुआ